Hello everyone, welcome back to my channel and मैं हूं दीपा। दोस्तों, आज की video में हम बात करेंगे कि प्रेग्नेंसी किट में लाइट लाइन आने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, आज के ज़माने में ज़्यादातर लेडीजें घर पर ही अपना प्रेग्नेंसी टेस्ट कर लेती हैं। अगर इसमें दो लाल कलर की लाइन दिखाई देती हैं तो इसका मतलब है कि आप प्रेग्नेंट हैं, और वहीं पर अगर एक लाइन है तो इसका मतलब है कि आप प्रेग्नेंट नहीं हैं। लेकिन यदि ये लाइन एक डार्क हो और एक हल्की कलर की हो तो इसका क्या मतलब है? इस कंडीशन में ज़्यादातर महिलाएं कंफ्यूज हो जाती हैं कि यदि एक लाइन डार्क है और एक हल्के कलर की है तो इसका हम क्या मतलब निकालें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ऐसे पांच कारणों के बारे में बात करेंगे कि एक लाइन हल्की और दूसरी डार्क क्यों हो जाती है, ये किस कारण से होता है और इसके पीछे क्या साइंटिफिक रीजन है। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा जरूर देखें। अगर वीडियो पसंद आए तो मेक श्योर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे ही लेडीज़ के लिए हेल्पफुल वीडियोस हमारे चैनल पर हमेशा आते ही रहते हैं। तो friends, बिना टाइम गवाए आइए वीडियो शुरू करते हैं। पहला है जल्दबाजी। दोस्तों, कुछ महिलाएं पीरियड डेट से पहले ही अपना प्रेग्नेंसी टेस्ट कर लेती हैं। ये वो महिलाएं होती हैं जिन्हें मां बनने की ज़्यादा उत्सुकता होती है, या फिर वो ऐसी महिलाएं होती हैं जो मां नहीं बनना चाहती, इस कारण से वो जल्दीबाजी में प्रेग्नेंसी किट के द्वारा चेक करती हैं, जिसके कारण एक लाइन हल्की कलर और दूसरी लाइन डार्क कलर हो जाती है, क्योंकि जो किट होती है वो एचसीजी को दर्शाती है। उस वक्त आप में एचसीजी की मात्रा कम होती है, इसके कारण से लाइन हल्की और डार्क हो जाती है। अगला है आपका मिस्ड अबॉर्शन। दोस्तों, ये तो आपको अल्ट्रासाउंड से ही पता चल सकता है, लेकिन कुछ ऐसे मिस्ड अबॉर्शन होते हैं जिसमें आप में पेट दर्द नहीं होता, ब्लीडिंग नहीं होती, जिसके कारण आप नहीं समझ पाते कि आपका अबॉर्शन हो चुका है। लेकिन आपके मिस्ड अबॉर्शन हो जाने के बाद अगर आप चेक करते हैं तो एक लाइन हल्की और दूसरी लाइन डार्क हो सकती है, क्योंकि बच्चा ग्रो नहीं कर रहा होता है और आप में एचसीजी भी नहीं बन रहा होता। दोस्तों, जब आप कंसीव कर लेती हैं तो बच्चा भी ग्रो कर रहा होता है और आप में एचसीजी का लेवल भी ज़्यादा होता है। लेकिन जब बेबी की ग्रोथ कम हो जाती है, वो ग्रो नहीं कर रहा होता, उस समय आप में एचसीजी लेवल भी कम हो जाता है। इस कारण से इस वक्त चेक करने पर आपको एक लाइन हल्की और दूसरी लाइन डार्क दिख सकती है। अगला है किट का नॉर्मल टाइम पर ना चेक करना। दोस्तों, किसी भी प्रेग्नेंसी किट का नॉर्मल टाइम होता है तीन से पाँच मिनट। तीन से पाँच मिनट के अंदर आपको किट रिजल्ट दे देती है। लेकिन कुछ महिलाएं जानकारी के अभाव में या फिर अपनी उत्सुकता के कारण उसे 10 मिनट या 20 मिनट तक रख देती हैं, जिसके कारण उसकी लाइन हल्की हो सकती है।
अगला है केमिकल प्रेगनेंसी। दोस्तों, केमिकल प्रेगनेंसी से हमारा मतलब है कि एचसीजी अपने आप शरीर में बन जाना। कुछ महिलाओं में एचसीजी अपने आप शरीर में बन जाती है और इस समय पर यदि आप चेक करते हैं तो उसमें आपको एक लाइन हल्की और दूसरी लाइन डार्क दिख सकती है, लेकिन पीरियड डेट आने पर आपकी पीरियड रेगुलर रहती है। तो ऐसे में भी महिलाएं कंफ्यूज हो जाती हैं कि इसका क्या कारण है। दोस्तों, ये आप में केमिकल प्रेगनेंसी के कारण होता है। अगला है, यदि महिलाएं फर्टिलिटी की दवाइयाँ ले रही हैं। दोस्तों, जो महिलाएं अपने कंसीव करने के लिए या मां बनने के लिए दवाइयाँ लेती हैं, वो दवाइयाँ या इंजेक्शन हार्मोन्स के ही होते हैं। ये इंजेक्शन्स एचसीजी हार्मोन्स के होते हैं, जिसके कारण यदि वो प्रेग्नेंसी किट से चेकअप करती हैं तो एक लाइन हल्की और दूसरी लाइन डार्क हो सकती है। अगला है सही समय पर चेक ना करना। दोस्तों, जब आप सुबह के यूरिन से टेस्ट नहीं करती हैं तो आपको सही और क्लियर रिजल्ट नहीं मिल पाता है। कुछ महिलाएं दिन में, रात में, सुबह या ज़्यादा पानी पीने के बाद चेक करती हैं, जिसके कारण उनका रिजल्ट सही नहीं आ पाता है और एक लाइन हल्की और दूसरी लाइन डार्क हो सकती है। तो फ्रेंड्स, ये सारे कारण होते हैं आपकी प्रेग्नेंसी किट में एक लाइन हल्की और दूसरी लाइन डार्क होने के। अंत में मैं यही कहना चाहूँगी कि जब भी आप अपनी प्रेगनेंसी का चेकअप करें, वो अपनी
पीरियड डेट के एक हफ्ते बाद ही करें।
जिससे आपको क्लियर और सही रिजल्ट मिल पाएगा। और जब भी टेस्ट करें, सुबह के सबसे पहले यूरिन से करें, जिससे आप क्लियर हो पाएंगे, क्योंकि इस समय एचसीजी का लेवल सबसे ज़्यादा होता है और आपको सही रिजल्ट मिलता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको वीडियो में बताई गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे ही प्रेगनेंसी, डिलीवरी और बेबी केयर से रिलेटेड जानकारी के लिए हमारे channel Deepa Soni dot com को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।